Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, जो क्लास सेवेंथ के स्टूडेंट्स हैं वो भी कह रहे हैं कि सर हमारा भी इंग्लिश का सीरीज शुरू कीजिए। तो ये रीडर है honeycomb, उसका जो फर्स्ट चैप्टर है three questions. तो चलिए क्लास सेवेंथ का भी शुरू कर देते हैं lesson-1. यहाँ है कि बिफोर you read, यानी कि इससे पहले कि आप पढ़ें तो ये पढ़ लीजिए क्या लिखा है। अ किंग हैज three questions, एक राजा है तो उसके पास तीन क्वेश्चंस है। ये हैज क्या है, पोजीशन को दिखाता है कि आपके पास क्या क्या है, तो प्रेजेंट में have has लगता है। तो king has three questions and he is seeking answers. ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। सीक का मतलब होता है कि आपको अगर किसी चीज की तलाश है, आप मांगते हैं, चाहते हैं, चाहे मदद चाहते हैं, आंसर चाहते हैं, तो सीक का इस्तेमाल होता है। ही is seeking answers, उसे आंसर चाहिए, टू देम, अपने तीनों क्वेश्चंस के उन्हें आंसर चाहिए। देम का मतलब ये क्वेश्चन है। What are the questions, questions क्या है। Does the king get what he wants, क्या राजा को मिलता है जो वो चाहता है। देखिए डज the king get, ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट हो गया, डज लग गया तो डज द किंग गेट, क्या राजा को मिलता है। और ये देख रहे हैं what he wants, इसे बोलते हैं नाउन क्लॉज। नाउन क्लॉज, ये व्हाट क्या है आपका, ये यहाँ पर कंजंक्शन का काम कर रहा है। और व्हाट से जो वाक्य बना है, देखिए ये कंजंक्शन हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया। एक क्लॉज के अंदर अपना सब्जेक्ट होता है और वर्ब होता है। और ये काम क्या कर रहा है, नाउन क्लॉज एक ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। गेट के बाद what the king get, I mean sorry, does the king get what he wants, यानी क्या राजा को मिलता है जो वो चाहता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं guys. He thought, sorry, the thought came to a certain king. देखिए the thought है, यानी कि जो सोच है, came to a certain king, एक जो राजा था। सर्टेन लगाने का मतलब है किसी खास राजा की बात कर, सर्टेन का मतलब निश्चित होता है। तो एक राजा के पास कुछ थॉट आए, विचार आए, that he would never fail, कि वो कभी भी फेल नहीं होता, if he knew three things, अगर वो जानता तीन चीजें। कंडीशनल सेंटेंसेस अगर आप पढ़ेंगे ना, तो अगर मैं बोलूं कि यार अगर अभी बारिश होती तो मैं एंजॉय करता रेन को, तो बारिश होती हुई नहीं है, मैं प्रेजेंट में खड़ा होके एक अंदाजा लगा रहा हूं, कल्पना कर रहा हूं, तो मैं क्या बोलूंगा कि if it rained, मुझे सेकेंड फॉर्म में बोलना होगा, if it rained I would enjoy the rain. उसी तरीके से अगर ये तो हो गया, चलो एक्शन है, रेन एक एक्शन है, अगर मैं एक्शन की बात नहीं करता, स्टेट ऑफ बीइंग की बात करता, यार अगर मैं एक राजा होता ना तो मैं सबकी मदद करता, तो इफ आई वर, वर लगता है आपको पता ही होगा, if I were a king I would help everyone, यानी कि मैं हूं नहीं, अगर होता तो ऐसा करता। अभी प्रेजेंट में बैठ के सोच रहे, कोई पास्ट का भी रिलेशन नहीं है, दिखता पास्ट है पर ये पास्ट है नहीं, प्रेजेंट के ख्याली पुलाव है। जो प्रेजेंट में ऐसा होता तो मैं ऐसा ऐसा फ्यूचर में करता। तो फ्यूचर के लिए हमें विल नहीं लगाना है, वुड लगाना है। और मैं प्रेजेंट में ऐसा होता तो उसके लिए प्रेजेंट यूज नहीं करना है, पास्ट यूज करना है। यही कंडीशनल सेंटेंस है। कंडीशनल जीरो होता है, conditional one, conditional second, conditional third, चार प्रकार के होते हैं, वीडियोज में बना चुका हूं। चलिए, तो क्या कह रहा है कि He would never fail, वो कभी फेल नहीं होता, if he knew three things, अगर वो तीन चीजें जानता। These three things were, ये जो तीन चीजें हैं वो क्या थी? What is the right time to begin something, किसी भी चीज को शुरू करने का सही समय क्या है। What is the right time, सही समय क्या है, टू बिगिन समथिंग, किसी भी चीज को शुरू करने का। Which people should he listen to, he मतलब राजा, विच पीपल ऐसे कौन से लोग हैं जिनको उसे सुनना चाहिए, उनकी बात माननी चाहिए, राजा को किसकी बात माननी चाहिए। What is the most important thing for him to do, बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, what is the most important thing, important चीज क्या है, फॉर हिम उसके लिए, हिम मतलब राजा, उसके लिए, टू do करने के लिए। तो राजा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है करने के लिए, ये तीसरा सवाल है। पहला सवाल क्या था कि what is the right time to begin something, किसी भी चीज को शुरू करने का सही समय क्या है। और दूसरा सवाल क्या है कि which people should he listen to, किसकी बात उसे माननी चाहिए। तो तीन क्वेश्चंस क्या उसे आंसर नहीं मिले हैं, अगर उसे आंसर मिल जाते तो क्या होता, he would never fail, वो कभी फेल नहीं होता। अब आगे देखते हैं। The king therefore sent messengers throughout his kingdom. देखिए the king जो राजा है, देयरफॉर इसीलिए, देयरफॉर कंक्लूजन कहलाता है, तो ये सब कुछ है इसलिए राजा सेंट मैसेंजर्स, राजा ने भेजे अपने दूत भेजे, मैसेंजर्स भेजे, थ्रू आउट हिज किंगडम, अपने पूरे राज्य में, you know जो भी उसकी राजधानी थी उसमें अप, उसने अपने मैसेंजर्स भेजे। कॉमा है कि promising a large sum of money to anyone who would answer this three questions. Promising, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, वादा करते हुए, किस चीज का वादा, a large sum of money, बहुत बड़ा अमाउंट, पैसों का बहुत बड़ा अमाउंट, टू एनीवन, किसी को भी वो दे सकता है, वो who would answer, या हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, एनीवन के बारे में बता रहा है, who would answer, जो आंसर करेगा these three questions, इन तीन क्वेश्चंस का आंसर करेगा। वुड क्यों आया, जब पास्ट की बात होती है तो विल ना यूज करके बार बार वुड लगाया जाता है। नैरेशन आप पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे। मेनी वाइज मैन, वाइज मतलब बुद्धिमान, मैन क्या है, मैन का प्लूरल है मैन, यानी कि बहुत सारे जो बुद्धिमान व्यक्ति केम टू द किंग, राजा के पास आए। यहाँ टू का मतलब है उसके पास, लोकेशन मतलब को दिखा रहा है कि उस उनके पास आए। But they all answered his questions differently. But they all, they all मतलब जितने भी वाइज मैन आए थे उन सारों ने आंसर्ड हिज क्वेश्चंस, उसके प्रश्नों का सवाल डिफरेंटली दिया, अलग प्रकार से दिया। किसी ने कुछ बोला तो किसी ने कुछ बोला। In reply to first question, in reply to the first question, जो पहला सवाल था, अच्छा फर्स्ट सेकंड के पहले द आता है, the first the second. In reply to the first question, जो पहला पहला सवाल था उसके उत्तर में सम सेड, कुछ लोगों ने कहा, the king must prepare a time table, king को, राजा को अवश्य ही, मस्ट मतलब अवश्य ही एक टाइम टेबल तैयार करना चाहिए, and then follow it strictly, और फिर इस टाइम टेबल को फॉलो करना चाहिए बहुत ही स्ट्रिक्टली, एकदम स्ट्रिक्ट होकर के कि करना ही करना है जी, ऐसे फॉलो करना चाहिए कड़े रूप में।
ओनली इन दिस वे, मात्र इस तरीके से, दे सेड, उन लोगों ने कहा, बुद्धिमान व्यक्तियों ने कहा कि कुड ही डू एवरीथिंग, वो हर काम कर सकता है। कई बार आप ऐसे देखेंगे कि सब्जेक्ट से पहले भी हेल्पिंग वर्ब लग जाता है, किताब का एक स्टाइल होता है। मैं बोलूँ कि राम सेड, किताब में कई बार लिखा होगा सेड राम, ऐसा लिखा होता है, आप देखेंगे स्टाइल है अपना राइटर का लिखने का। ओके, इन्वर्जन कहते हैं इसे ग्रामर में। Okay, so could he do everything, it means कि ही कुड डू एवरीथिंग, वो कोई भी काम कर सकता था एट इट्स प्रॉपर टाइम, अपने प्रॉपर टाइम पे। फिर से देख लीजिए, ओनली इन दिस वे, सिर्फ इसी तरीके से। यहाँ पर फिर से देख लीजिए, कुछ लोगों ने कहा कि किंग को क्या करना चाहिए, टाइम टेबल तैयार करना चाहिए और उसको फॉलो करना चाहिए। अगर ये कम करते हैं तो यही वो तरीका है। उन लोगों ने कहा कि कुड ही डू एवरीथिंग, वो हर काम कर सकते हैं। या कुड का मतलब है कि फ्यूचर में होने वाला जो चांस है ना, कि ऐसा हो सकता है। मैं बोलूं कि यार that girl could cheat you, वो लड़की आपको धोखा दे सकती है, तो कुड मतलब भी चांस है कि ऐसा हो सकता है। जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो सोचते हैं कि कैन मतलब सकता है, ऐसे ही सोचते हैं ना आप लोग, कैन मतलब सकता है, बट अंग्रेजों का ये सकता नहीं है। अंग्रेजों का है कि कैन का मतलब ज्यादा चांस है, जनरल पॉसिबिलिटी है। कुड का मतलब कि चांस हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। अगर मैं कहता हूं कि that girl could cheat you and that girl can cheat you, तो कैन चीट यू का मतलब है कि अच्छा उस लड़की ने पहले भी बहुतों को धोखा दिया है, जनरल सी बात है, वो धोखा दे सकती है। और कुड चीट यू का मतलब है कि क्या पता धोखा दे दे, वैसे पहला उसका कोई एक्सपीरियंस ऐसा है नहीं, बट हो सकता है धोखा दे दे, हु नोज, इसलिए कुड लगाया जाता है। इट कुड बी बॉम्ब, हो सकता है बॉम्ब हो सकता है नहीं भी हो। एनीवेज, तो he could, could he do everything at its proper time, अपने प्रॉपर टाइम पे तभी वो सब काम को कर सकते हैं। अदर सेड, दूसरों ने कहा कि that it was impossible to decide in advance, कि भैया ये तो बिल्कुल असंभव सी बात है। यहाँ वाज का मतलब इज है, क्योंकि यहाँ सेड है ना, ये नैरेशन में दिखाया है कि अदर्स सेड, दूसरों ने कहा, तो जब इधर पास्ट होगा तो फिर नैरेशन में प्रेजेंट में पास्ट हो जाता है। तो दूसरों ने कहा कि इट वाज इम्पॉसिबल, ये तो असंभव सी बात है, टू डिसाइड इन एडवांस, कि एडवांस में कैसे डिसाइड कर लेंगे, the right time for doing something, किसी भी चीज को करने के लिए एडवांस में आप राइट टाइम कैसे डिसाइड कर लेंगे, तो एडवांस में आप नहीं कर सकते। The king should notice all that was going on, the king should notice, राजा को नोटिस करना चाहिए। शुड आपका एडवाइस के लिए दिखाता है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, उसको नोटिस करना चाहिए। ऑल, हर वो चीज, that was going on, that मतलब जो, रिलेटिव प्रोनाउन है, जो चल रहा हो उसे उसे नोटिस करना चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं। अवॉइड फुलिश प्लेजर्स, जो बेवकूफी वाली जो चीजें हैं, जो चीजें आपको खुशी देती है बट वो फुलिश है, उसको अवॉइड करना चाहिए। And always do whatever seemed necessary at that time, और हमेशा वो करना चाहिए वट एवर सीम्ड नेसेसरी, जो नेसेसरी दिखता हो, चूंकि पास्ट में यूज किया है नैरेशन, इसलिए हम हिंदी में सोचेंगे तो जो नेसेसरी दिखता हो उसे वही करना चाहिए एट दैट टाइम, उस वक्त जो सबसे ज्यादा नेसेसरी दिखता हो, आवश्यक दिखता हो, उसे वही करना चाहिए। येट अदर्स सेड, फिर भी दूसरों ने कहा that the king needed a council of wise men. दूसरों ने कहा कि जो राजा है उनको आवश्यकता है, देखिए नीडेड लिखा हुआ है, नीड्स नहीं लिखा है, क्यों? क्योंकि सेड हमारा पास्ट है, तो पास्ट ये इधर पास्ट है तो इधर वाला जो प्रेजेंट है वो पास्ट बन जाता है। क्लियर है? राजा को आवश्यकता है a council of wise man. Council का मतलब क्या है? पूरे ग्रुप की बात हो रही है कि ग्रुप चाहिए, बुद्धिमान लोगों की का ग्रुप चाहिए, हु वुड हेल्प हिम, जो उनकी मदद करेगा। वुड मतलब will, past में will would हो जाता है, जो उनकी मदद करेगा act at the proper time, कि सही समय पर कौन सा काम करना चाहिए उसके लिए वो मदद करेगा, जो काउंसिल ऑफ वाइज मैन होगा। This was because one man would find it impossible to decide correctly. और ये इसलिए, this was ये इसलिए क्योंकि जो एक आदमी है would find it impossible to decide correctly, एक आदमी किसी भी काम को करेक्टली निर्णय लेने में मतलब असंभव सा रहेगा, एक आदमी नहीं कर सकता है, तो ग्रुप की जरूरत है। विदाउट हेल्प फ्रॉम अदर्स, और बिना किसी की मदद से एक आदमी नहीं कर पाएगा। The right time for every action, वो सही समय नहीं चुन पाएगा हर एक काम के लिए। तो ये पूरा समझ में आया कुछ कि उन्होंने, कुछ लोगों ने कहा कि राजा को क्या चाहिए, एक ग्रुप चाहिए, एक काउंसिल चाहिए बुद्धिमान लोगों का, who would help him at the proper time, जो हेल्प करेंगे कि प्रॉपर टाइम पे एक्ट किया जाए, एक आदमी सब नहीं कर सकता। आगे देखिए, बट then other said, लेकिन तभी दूसरों ने कहा that there were some things, कुछ ऐसी भी चीजें हैं विच कुड बी अर्जेंट, जो अर्जेंट हो सकती हैं। These things could not wait for the decision, ऐसी जो चीजें हैं वो डिसीजन का वेट नहीं कर सकती हैं कि इतना अर्जेंट होगा कि हम सारे लोगों का फैसला का इंतजार करें, वो नहीं हो सकता है। ऑफ द काउंसिल, कि पूरे ग्रुप का जो काउंसिल है उस ग्रुप के फैसले का इंतजार नहीं कर सकते, कुछ चीजें अर्जेंट होती हैं। इन ऑर्डर टू डिसाइड, ये डिसाइड करने के लिए, इन ऑर्डर टू का मतलब है उद्देश्य, ऐसा करने के लिए, तो डिसाइड करने के लिए the right time for doing something, किसी भी काम को करने का जो सही समय है वो डिसाइड करने के लिए इट इज नेसेसरी, ये बहुत आवश्यक है to look into the future, कि भविष्य में देखा जाए। And only magicians could do that, और सिर्फ मजिशियंस ही ऐसा कर सकते हैं। The king therefore would have to go to magicians, इसलिए राजा को जाना पड़ेगा, जो will have to है उसका वुड हैव टू हो गया, राजा को जाना पड़ेगा मजिशियंस के पास। तो जब हम पास्ट की बात करते हैं तो नरेशन में प्रेजेंट पास्ट में बदलता है, तो कैन कुड में बदलता है, तो कुड का एक और इस्तेमाल है। In their answers to the second question, in their answers अपने उत्तर में, टू द सेकेंड क्वेश्चन जो दूसरा क्वेश्चन था उसके उत्तर में, सम सेड, कुछ लोगों ने कहा कि the people most necessary, the people most necessary to the king were his counsellors. देखिए द पीपल, ऐसे लोग, most necessary to the king, जो राजा के बिल्कुल आवश्यक लोग हो, वर हिज काउंसलर, वही उसके काउंसलर होते। यहाँ वर का मतलब है कि अगर वही होते तो अच्छा होता। अदर से दूसरों ने कहा कि द प्रिस्ट, पुजारी अगर होते काउंसलर तो अच्छा होता। और few others chose the doctors, कुछ लोगों ने चुना कि डॉक्टर होते काउंसलर तो अच्छा होता।
एंड येट अदर सेड, और दूसरे लोगों ने कहा that his soldiers were the most necessary, कि सोल्जर्स होते तो सबसे ज्यादा होता। अच्छा, कहने का मतलब है कि जो दूसरा क्वेश्चन था कि किसकी बात उन्हें ज्यादा सुननी चाहिए, कुछ यही क्वेश्चन था, तो दूसरे का इन्होंने ये जवाब दिया। कोई कह रहा है कि काउंसलर्स हो, कोई कह रहा है कि पुजारी हो, कोई कह रहा है डॉक्टर हो, कोई कह रहा है सोल्जर्स हो। टू द थर्ड क्वेश्चन, जो तीसरा क्वेश्चन था, सम सेड, कुछ लोगों ने कहा कि भाई साइंस है, अदर चोज फाइटिंग, किसी ने कहा कि फाइटिंग है, and yet other religious worship, किसी ने कहा कि रिलीजियस वर्शिप है। तीसरा क्वेश्चन याद है ना, तीसरा क्वेश्चन क्या था? तीसरा क्वेश्चन था कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है करने के लिए, तो कोई कह रहा है कि साइंस है, कोई कह रहा है कि फाइटिंग करो, कोई कह रहा है कि रिलीजियस वर्शिप करो। As the answers to his questions were so different, as मतलब जैसा कि या क्योंकि भी होता है, क्योंकि आंसर टू हिज क्वेश्चन, उनके सवालों के जो जवाब थे वर सो डिफरेंट, वो बिल्कुल अलग थे। The king was not satisfied, राजा संतुष्ट नहीं था, एंड गेव नो रिवॉर्ड, उसने कोई भी इनाम वगैरह नहीं दिया। इंस्टीड, और बदले में ये इनाम ना दे करके और क्या किया उसने, instead he decided to seek the advice of a certain hermit. He decided, उसने निश्चय किया, टू सीक द एडवाइस, कि वो एडवाइस लेगा, यानी कि एडवाइस लेने का निश्चय किया ऑफ अ सर्टेन हर्मिट। किसका एडवाइस? तो कोई खास, सर्टेन मतलब कोई खास, वहां का नामी ग्रामी जो हर्मिट था, हर्मिट का मतलब कि जो बाहर रहने वाला है, जो साधु सन्यासी है, a person who lives alone and leads a simple life, जो साधु सन्यासी है, झोपड़े में बाहर रहता है, सिंपल लाइफ, वो हर्मिट कहलाता है। अब उसको लगा कि मुझे हर्मिट से ही राय लेनी चाहिए। Who was widely known for his wisdom, who was, who मतलब हर्मिट, ये आपका रिलेटिव प्रोनाउन है और एडजेक्टिव क्लॉज बना रहा है, हर्मिट के बारे में एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए एडजेक्टिव है कि वो हर्मिट जो वाइडली नोन, जो काफी पॉपुलर था फॉर हिज विजडम, अपनी बुद्धिमत्ता के लिए। The hermit lived in a wood, wood मतलब जंगल, वुड भी कहते हैं, वुड्स भी कहते हैं। तो जो हर्मिट है लिव्ड इन अ वुड, वो जंगल में रहता था, विच ही नेवर लेफ्ट, जिसको उसने कभी छोड़ा नहीं था। He saw no one but simple people, but का मतलब यहाँ है एक्सेप्ट, बट मतलब के सिवाय, लेकिन नहीं है, उसने सिंपल लोगों के अलावा और किसी को देखा ही नहीं। ही सॉ नो वन, सिर्फ सिंपल लोगों को देखा। And so the king put on ordinary clothes, इसलिए, सो इसलिए राजा ने, पुट ऑन का मतलब होता है पहनना, उसने पहने ऑर्डिनरी क्लोथ्स, साधारण कपड़े पहने। Before he reached the hermit's hut, राजा मतलब हर्मिट के, जो साधु था या जो भी वो सिंपल आदमी था, हर्मिट के हट पहुंचने से पहले, before he reach the hermit's hut, उसके झोपड़े में पहुंचने से पहले, the king left his horse with his bodyguard, उसने अपना घोड़ा भी छोड़ दिया और साथ ही अपना बॉडीगार्ड भी छोड़ दिया। And went on alone, go on से बना वेंट ऑन, और जाते रहे अलोन, यानी कि बिल्कुल अकेले हो गए, अपना बॉडीगार्ड और घोड़ा छोड़ के अकेले जाते रहे। As the king came near the hermit's hut, as जैसा, जैसे ही राजा आया नियर द हर्मिट्स हट, उस हर्मिट के झोपड़े के करीब आया, he saw the hermit digging the ground in front of his, देखिए ही सॉ, उसने देखा। हम जब किसी को कोई काम करते हुए देखते हैं तो आईएनजी लगाते हैं। जैसे मैंने आपको गाना गाते हुए देखा, मैं बोलूंगा कि आई सॉ you singing. उसी तरीके से ही सॉ द हर्मिट, उसने हर्मिट को देखा डिगिंग द ग्राउंड, ग्राउंड को खोदते हुए, डिग करते हुए देखा, इन फ्रंट ऑफ हिज, अब आगे देखते हैं, in front of his hut, अपने झोपड़े के सामने गड्ढा खोदते हुए देखा। ही ग्रीटेड द किंग, उसने जो हर्मिट है उसने राजा को ग्रीट किया, वेलकम किया, हेलो किया, एंड कंटिन्यूड डिगिंग, और जारी रखा, कंटिन्यूड यानी कि जारी रखा, डिगिंग खोदना जारी रखा। The hermit was old and weak, hermit जो था वो ओल्ड था यानी कि बूढ़ा था, और वीक यानी कि कमजोर भी था। And as he worked he breathed heavily, and as he worked, जैसा कि उसने काफी काम किया, ही ब्रीथ हेविली यानी कि उसने सांस जोर जोर से लिया। The king went up to the hermit, राजा जो है वो हर्मिट के पास गया। गो अप टू का मतलब है कि ऐसे चलकर जाना, तो वेंट अप टू उसके पास गया, एंड सेड और कहा, I have come to you, मैं आपके पास आया हूं, <coughs> एक्सक्यूज मी, वाइज हर्मिट, हे बुद्धिमान हर्मिट, मैं आपके पास आया हूं, to ask you to answer three question, ताकि मैं आपसे पूछूं अपने तीन क्वेश्चंस के answer. How can I learn to do the right thing, how can I learn, मैं कैसे सीख सकता हूं, टू डू राइट थिंग, सही काम को करना, एट द राइट टाइम, सही समय पर सही काम को करना मैं कैसे सीख सकता हूं। Who are the people I need most, ऐसे कौन से लोग हैं जिनकी मुझे सबसे ज्यादा जरूरत है। And what affairs are the most important, और ऐसे कौन से काम है, अफेयर का मतलब वही खाली चक्कर नहीं है, मतलब कौन से काम है आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन सवाल है। The hermit listened to the king, उस हर्मिट ने राजा को सुना, उसकी बात सुनी, बट डिड नॉट स्पीक, लेकिन कुछ बोला नहीं। पास्ट इंडेफिनिट है। He went on digging, went on go on से बना है, गो ऑन का मतलब जारी रखना, कीप ऑन भी कह सकते। तो ही वेंट ऑन डिगिंग, वो खोदता रहा, खोदता रहा, खुदाई करता रहा। यू आर टायर्ड, आप थके हुए हैं, सेड द किंग, राजा ने कहा। देख रहे हैं, said the king, spoken English में हम अब क्या बोलेंगे, the king said you are tired, ये इस किताब की भाषा है। Let me take the spade, मुझे फावड़ा लेने दो, and work in your place, और आपके जगह पर मुझे काम करने दो। Thanks said the hermit, hermit ने कहा थैंक यू, धन्यवाद। Giving the king his spade, giving क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ऐसा करते हुए। तो थैंक्स बोला क्या करते हुए, giving the king his spade, अपने उस स्पेड को, अपने फावड़े को राजा को देते हुए उसने कहा थैंक यू। तो प्रेजेंट पार्टिसिपल भी आपको आना चाहिए।
Then he sat down on the ground, past indefinite है, फिर वो बैठ गया ग्राउंड पर। When the king had dug two beds, when the king, when मतलब जब, जब the king had dug, had मतलब पास्ट परफेक्ट, जब वो कर चुका था, डिग का डग हो गया, जब वो खोद चुका था, टू बेड्स, बेड मतलब क्यारी, जब दो क्यारियां वो बना चुका था, he stopped and repeated his questions, वो रुका और अपने सवाल को रिपीट किया। The hermit gave no answer, लेकिन उस हर्मिट ने कोई जवाब नहीं दिया। उधर कुछ कुत्ते भौंक रहे तो शायद आपको आवाज आए, तो क्या कर सकते हैं। बट स्टूड अप, अच्छा hermit gave no answer, hermit ने कोई आंसर नहीं दिया, बट स्टूड अप, लेकिन वो खड़ा हुआ, stretching out his hand for the spade, या फिर प्रेजेंट पार्टिसिपल स्ट्रेचिंग आउट, अपने हाथ को फैलाते हुए, स्ट्रेच करते हुए, हैंड फॉर द स्पेड, फावड़ा लेने के लिए, एंड सेड, और कहा, नाउ यू रेस्ट, अब तुम आराम करो, एंड लेट मी वर्क, और मुझे काम करने दो। But the king did not give him the spade, लेकिन राजा ने उसे फावड़ा नहीं दिया, एंड कंटिन्यूड टू डिग, और वो खोदना जारी रखा। कंटिन्यूड के बाद अगर टू आ गया तो फिर आपको डिग रखना है फर्स्ट फॉर्म, अगर टू नहीं आया तो फिर डिगिंग करना पड़ेगा, ठीक है जी। इसे continued digging. One hour past, एक घंटा बीत गया, देन अनदर, दूसरा घंटा बीत गया, the sun went down behind the trees, पेड़ों के पीछे सूरज भी नीचे गिर चला गया, छुप गया, वेंट डाउन मतलब नीचे चला गया। And at last the king stuck the spade into the ground, and at last अंत में द किंग राजा ने स्टक, स्टिक से बना स्टक, उसने स्टक मतलब फंसा दिया, stuck the spade into the ground, ground में उसने फावड़ा को फंसाया, एंड सेड और कहा, आई केम टू यू, मैं आपके पास आया, वाइज मैन बुद्धिमान व्यक्ति, for an answer to my questions, अपने सवालों के जवाब के लिए आया। If you can give me no answer, अगर आप मुझे कोई आंसर नहीं दे सकते हैं, टेल मी सो, ऐसा कह दो फिर मुझे, आई विल रिटर्न होम, मैं घर वापस चला जाऊंगा। Here comes someone running, here comes का मतलब है कि अचानक वहां पर आता है कोई दौड़ता हुआ। सेड द हर्मिट, हर्मिट ने कहा। द किंग टर्न्ड राउंड, राजा घूमकर देखा, टर्न राउंड पीछे घूमा, and saw a bearded man, और देखा कि एक दाढ़ी वाला व्यक्ति, sorry bearded man, bearded man, bearded man मतलब दाढ़ी वाला व्यक्ति, रनिंग टुवर्ड्स देम, उनकी तरफ भागता हुआ आ रहा था। His hands were pressed against his stomach, उसके जो हाथ थे वर प्रेस्ड, वो दबे हुए थे, अगेंस्ट हिज स्टमक, अपने पेट पे ऐसे हाथ, उसने पेट पे ऐसे हाथ दबा रखा था, जैसे ऐसे करके पेट पे हाथ दबा रखा था। From which blood was coming, from which मतलब जिसमें से, जहां से, फ्रॉम मतलब होता है सेपरेशन के लिए कि कहां से कोई चीज आ रहा है, सेपरेशन के लिए लगता है ये, तो फ्रॉम विच जहां से, the blood was flowing, blood वहां से गिर रहा था पेट से। When he reach the king, जब वो आदमी राजा के पास पहुंचा, ही फेंटेड, फेंट मतलब बेहोश होना, वो बेहोश हो गया, and fell to the ground, और जमीन पर गिर पड़ा। The king and the hermit, राजा और वो जो हर्मिट था, Removed the man's clothing, उन दोनों ने मिलकर उस आदमी के, मैंस लिखा है यानी कि आदमी के, ये एपोस्ट्रोफी है, प्लूरल बनाने के लिए कोई मैंस नहीं होता, मैन होता है, एम ई एन। तो आदमी के क्लोथिंग को, क्लोथिंग की जगह क्लोथ्स भी कह सकते हैं, पुराने इंग्लिश है तो ऐसा चलता है, क्लोथिंग भी एक नाउन है, कपड़े जो पोशाक है, जो पहनावा है, उसको उतारा। And found a large wound in his stomach, और देखा कि वहां पर बहुत बड़ा घाव था, वुंड मतलब घाव था उसके स्टमक में, पेट में। The king washed and covered it, राजा ने उसको वॉश किया, धोया और उसको ढक दिया विद his handkerchief, अपने रुमाल से, हैंडकरचीफ मतलब रुमाल। But the blood would not stop flowing. देखिए वुड not का इस्तेमाल हम कई बार ऐसा करते हैं, जैसे जब आप वुड के बारे में पढ़ेंगे, मान लीजिए आपकी कार स्टार्ट नहीं, जब कोई रिफ्यूज कर दे कोई काम करने से, तो वहां पर वुड not negative में इस्तेमाल किया जाता है। सुनने में अजीब लग रहा होगा, जैसे बोलो कि my car would not start, तो वुड not start मतलब did not start, ये समझ लीजिए वुड का इस्तेमाल है। स्पोकन में तो कोई ज्यादा यूज करता नहीं, स्पोकन में हाँ यूज टू की जगह वुड काफी इस्तेमाल करते हैं, बट इसमें नहीं करते हैं, बट रिटर्न है। But the blood would not stop flowing, लेकिन जो ब्लड है वो फ्लो यानी कि बहना नहीं रुका, बिल्कुल रिफ्यूज कर दिया। The king redressed the wound, राजा ने उसको रीड्रेस किया, फिर से ड्रेसिंग की, until at last the bleeding stopped. Until तब तक उसने उसको रीड्रेस किया जब तक कि अंत में ब्लीडिंग स्टॉप, जब तक ब्लीडिंग स्टॉप ना हो गया हो तब तक किया। अंटिल का मतलब उस वक्त तक जब तक कुछ हो ना जाए। The man felt better, आदमी को अच्छा कुछ महसूस हुआ, थोड़ा उसने अच्छा बेहतर महसूस किया। And asked for something to drink, and कुछ मांगा पीने के लिए, कुछ तो दो पीने के लिए। The king brought fresh water and gave it to him. The king brought fresh water, राजा जो है वो फ्रेश पानी लाया, and gave it to him, उसको दिया। बाय this time, अब तक द सन हैड सेट, अब तक क्या हो गया था कि जो सूरज है वो डूब चुका था, and the air was cool, और जो हवा थी वो ठंडी थी। The king with the hermit's help, Raja with the hermit's help, उस हर्मिट की मदद से carried the wounded man into the hut, वो ले गया ऐसे उठाकर ढोकर उस वुंडेड मैन को। देखिए वुंडेड मैन, इंजर्ड मैन, ये सब क्या है, एडजेक्टिव है। ना, मैन क्या है, नाउन है, और नाउन से पहले एडजेक्टिव आ गया, पास्ट पार्टिसिपल वाला, उसके बारे में कुछ बता रहा है कि वो जो घायल आदमी था उसको झोपड़ी में ले गया। And laid him on the bed, ये लेड किससे बना है, ले, एल ए वाई ले, तो ले का सेकेंड फॉर्म है लेड, इसका मतलब है लिटाना, और एक खुद लेटना है तो लाई, और लाई का सेकेंड फॉर्म होता है ले। तो एक जगह ले आपको फर्स्ट फॉर्म में दिखाई देगा, एक जगह ले आपको सेकेंड फॉर्म में दिखाई देगा, दोनों का मतलब अलग है। तो laid him on the bed, उसे बेड पे लिटा दिया। The man closed his eyes, उस आदमी ने अपनी आंखें बंद की, एंड ले क्वाइट, और लेट गया। अब यहाँ लाई मतलब लेटना, तो लाई का ले हो गया सेकेंड फॉर्म, ले क्वाइट और क्वाइट शांति से लेट गया। The king The king राजा, फिर यहाँ लिखा है कि tired by his walk and the work he had done, comma पे ध्यान दीजिए, lay down on the floor. ध्यान से देखिए, the king ये आपका सब्जेक्ट है, ले डाउन ये लाई से बना ले सेकेंड फॉर्म, ये आपका पास्ट इंडेफिनिट हो गया। तो ये सब्जेक्ट और ये वर्ब कि राजा लेट गया ऑन the floor, floor पे लेट गया। अब राजा के बारे में बता रहा है, वो राजा कौन सा राजा, टायर्ड बाय his walk, जो अपने वॉक से टायर्ड हो चुका था, and the work he had done, और जो उसने काम किया था फावड़े वाला, उससे वो टायर्ड हो चुका था। तो ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दिया है। तो वो राजा लेट गया on the floor and slept through the night, और पूरे रात वो सोया, थ्रू the night यानी कि थ्रू the कहा जाता है, थ्रू the night मतलब पूरे रात वो सोया। When he awoke, जब वो जगा, it was several minutes before he could remember, कुछ याद आने से कुछ मिनट पहले, वेयर ही वाज, कि वो कहाँ था, और who the strange bearded man lying on the bed was. जब वो उठा तो उसे कुछ याद नहीं था कि मैं कहाँ हूँ और ये कौन है। Who the strange bearded man, ये दाढ़ी वाला अद्भुत सा आदमी कौन है, lying on the bed, bed पे लेटा हुआ है। ओके, फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दो, सेड the bearded man, उस दाढ़ी वाले आदमी ने कहा कि मुझे माफ कर दो, इन अ वीक वॉइस, एक बहुत ही कमजोर सी आवाज में कहा। When he saw that the king was awake, जब उसने देखा, when he saw, जब उसने देखा that the king was awake, कि जब राजा जगे हुए थे, तो उसने कहा मुझे माफ कर दो। I do not know you, मैं तुम्हें नहीं जानता हूँ, and have nothing to forgive you for, और कुछ है ही नहीं तुम्हें माफ करने के लिए, मतलब जानता ही नहीं तो क्या माफ करूँ। I have nothing to forgive you for, माफ करने के लिए कुछ नहीं है। सेड the king, राजा ने कहा, you do not know me, आप मुझे नहीं जानते हो, बट I know you, लेकिन मैं आपको जानता हूँ। I am that enemy, मैं वो दुश्मन हूँ, ऑफ योर्स, आपका, who swore revenge on you, swore मतलब कसम खाई थी, स्वेर का सोर हो गया, जिसने कसम खाई थी रिवेंज ऑन you, आपसे बदला लेने के लिए। रिवेंज के साथ हमेशा ऑन आता है, ऐसे मैं तुमसे बदला लूंगा, लोगों को लगता है ना रिवेंज फ्रॉम you, दिमाग में तो हिंदी है कि से, बट ऐसा नहीं है, कुछ फिक्स्ड प्रेपोजिशंस होते हैं, रिवेंज के साथ ऑन आता है। Because you put my brother to death, तुमने मेरे भाई को मार दिया। Put my brother to death का मतलब है कि जान से मार दिया, सजा ऐसी सुनाई होगी, मार दिया। एंड सीज्ड माई प्रॉपर्टी, और मेरे प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया। I knew you had gone alone, मुझे मालूम था कि तुम गए थे अकेले, टू सी that hermit, तुम हर्मिट से मिलने अकेले गए थे। And I made up my mind, मैंने अपना दिमाग बिल्कुल तैयार कर लिया था, सोच लिया था, टू किल यू, तुम्हें मारने का। ऑन your way home, जब तुम घर वापस आओगे तो उस, उस समय तुम्हें मारने का मैंने सोच लिया था। बट the day past, लेकिन दिन बीत गया, and you did not return, लेकिन तुम वापस ही नहीं आए। So I left my hiding place, इसलिए मैंने अपने उस छुपे हुए जगह को, जो मेरा हाइडिंग है, जो मेरा गुप्त स्थान है, जो मेरा अड्डा है, उसको मैंने छोड़ा। And I came upon your bodyguard, और केम अपॉन मतलब टकरा जाना, अचानक मिलना, अचानक मैं तुम्हारे बॉडीगार्ड से टकरा गया। हु रिकॉग्नाइज्ड मी, जिसने मुझे पहचान लिया। हु मतलब बॉडीगार्ड, ये रिलेटिव प्रोनाउन है। एंड वुंडेड मी, और मुझे घायल कर दिया। आई एस्केप्ड फ्रॉम हिम, मैं उससे भागा। But I should have died, अब शुड हैव डाइड, एक तो शुड हैव होता है पास्ट में कि मुझे ऐसा करना चाहिए था, अगर मैं बोलूँ कि I should have gone, मुझे जाना चाहिए था।
उस हिसाब से देखें तो I should have died कि मैं मर, मुझे मर जाना चाहिए था। If you had not dressed my wound, अगर तुमने मेरे ड्रेस को वुंड नहीं किया होता, सॉरी मेरे वुंड को ड्रेस नहीं किया होता, I am sorry, मेरे घाव को, मेरे घाव का ड्रेसिंग नहीं किया होता। तो यहाँ पर मर जाना चाहिए था कि जगह मैं मर गया होता की फीलिंग है, ठीक है, इसको मानिए कि मैं अगर स्पोकन इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं कि I would have died, I would have died, ये कंडीशनल थर्ड है कि I would have died, मैं मर गया होता, if you had not dressed my wounds, अगर तुम मेरे जख्मों की ड्रेसिंग नहीं करते तो मैं मर गया होता। तो उसी का इसने शुड हैव डाइड लिखा है, तो चलेगा। पुराने इंग्लिश में ये भी अलाउड है। I wished to kill you, मैंने विश की, मैंने हमेशा यही इच्छा की कि तुम्हें मारने का, and you have saved my life, और तुमने मेरी जान बचा ली। Now I, now if I live, अगर अब मैं जीवित रहा, I will serve you as your most faithful servant, तो मैं आपकी सेवा करूंगा के रूप में, आपके बहुत ही मोस्टफुल सर्वेंट के, नौकर के रूप में आपकी सेवा करूंगा। And will order my sons, और अपने बेटों को भी ऑर्डर दूंगा, टू do the same, कि वो भी वही करे, आपकी सेवा करे। फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दीजिए। The king was very happy to have made a peace with his enemy. देखिए, the king was very happy, राजा बहुत खुश था। क्या करके खुश था? टू हैव, जैसे आपने कोई चिट्ठी लिखी और आपकी चिट्ठी पढ़ के मैं खुश हो गया, तो मैं क्या बोलूंगा कि I am glad, I am glad, मैं खुश हूं। फिर यहां पर मुझे टू हैव लगाना पड़ेगा। टू हैव यानी कि वो क्या ऐसा मैं कर चुका हूं जिस वजह से मैं खुश हूं, तो उस परफेक्ट को दिखाने के लिए टू हैव लगाना पड़ता है। I am glad to have read your email और योर लेटर। तो उसी तरीके से the king was very happy, बहुत खुश था, टू हैव मेड पीस, उसने शांति बनाया, विद हिज एनिमी, अपने दुश्मन के साथ शांति बनाया, सो इजिली, बहुत ही आशा, आसानी से। And to have won him over as a friend, win him over का मतलब है कि एज अ फ्रेंड का मतलब है कि उसके ऊपर वो एक दोस्ती जीत लिया, you know, दोस्त बना लिया उसको, तो काफी खुश था। He not only forgave him, सिर्फ उसने माफ ही नहीं किया, बट सेड, लेकिन ये भी कहा कि he would send his servants, वो अपने नौकरों को भेजेगा, एंड हिज ओन डॉक्टर, और अपने खुद के डॉक्टर को भेजेगा, to look after him, look after मतलब देखभाल करना, उसकी देखभाल के लिए भेजेगा। तो इसलिए यहाँ पर वुड आया है क्योंकि पास्ट में आपको पता है विल की जगह वुड आता है। And he promise to give back the man his property, तो उसने प्रॉमिस किया, ही प्रॉमिस्ड, उसने प्रॉमिस किया, किससे प्रॉमिस किया? उस आदमी से प्रॉमिस किया, क्या करने के लिए? To give back his property, उसकी प्रॉपर्टी को वापस करने के लिए। लीविंग द वुंडेड मैन, ये आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल है, उस घायल आदमी को लीव करते हुए, वहीं पर छोड़ते हुए, द किंग वेंट आउट, राजा बाहर गया, ऑफ द हट, झोपड़ी से बाहर आया, एंड लुक्ड लुक्ड राउंड, उसने चारों तरफ देखा, फॉर द हर्मिट, हर्मिट के लिए देखा। बिफोर गोइंग अवे, जाने से पहले, बिफोर गोइंग अवे, जाने से पहले, ही विश्ड, उसने ये विश की, wished once more to get answer to his question, उसने फिर से एक बार विश की इच्छा की कि अपने क्वेश्चंस का उसे आंसर्स मिले।
The hermit was on his knees sowing seeds in the beds. देखिए the hermit was on his knees, जो हर्मिट था अपने घुटनों पर था, सोइंग सीड, सो मतलब होता है बोना, वो बीज बो रहा था, सीड मतलब बीज, वो बीज बो रहा था इन द बेड्स, उन क्यारियों में, दैट हैड बीन डग। यहाँ दैट क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, और किसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, उस बेड्स के बारे में, यानी कि क्यारियों के बारे में। तो ये दैट से लेके जो वाक्य होगा वो एडजेक्टिव क्लॉज बनेगा, ठीक है जी। दैट हैड बीन डग, उन क्यारियों, उन क्यारियों को जिन्हें खोदा गया था, द डे बिफोर, एक दिन पहले। The king went up to the hermit, राजा चलकर हर्मिट के पास गया, एंड सेड, और कहा, फॉर द लास्ट टाइम, आखिरी बार, आई बेग यू, मैं आपसे भीख माँगता हूँ, टू आंसर माई क्वेश्चंस, कि मेरे सवालों का जवाब दीजिए, मैं बिल्कुल आपसे भीख सा माँगता हूँ। वाइज मैन, हे बुद्धिमान व्यक्ति, मेरे सवालों का जवाब दीजिए, अंति-, अंतिम बार मैं आपसे कह रहा हूँ, भीख मांग रहा हूँ। You have already been answered, तुम, तुम्हारा आंसर तो दे दिया गया, already been answered, present perfect का पैसिव है। सेड द हर्मिट, हर्मिट ने कहा, still bending down to the ground, अभी भी ग्राउंड पर वो बेंडिंग डाउन था, यानी कि अभी भी झुका हुआ था, and looking up at the king, राजा को ऊपर ऐसे देख रहा था, as he stood before him, जैसा कि वो उसके सामने खड़ा हो, एज ही स्टूड, अच्छा as he stood before him, जैसा कि वो खड़ा था। यहाँ पर मुझे लग रहा है कि ही राजा के लिए है, एज ही स्टूड वो खड़ा था, बिफोर हिम, यानी कि हर्मिट के सामने ऐसे राजा खड़ा था, तो ऐसे ऊपर देखता हुआ वो बोल रहा है। How have I been answer, कैसे मुझे आंसर दे दिया गया है। व्हाट डू यू मीन, आप कहना क्या चाहते हो। डू यू नॉट सी, क्या तुम्हें दिखता नहीं। ये एक सवाल राजा ने पूछा कि how have I been answered, मुझे कैसे आंसर मिल गया। And what do you mean, आप कहना क्या चाहते हो। तो फिर आता है कि डू यू नॉट सी, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता। रिप्लाइड द हर्मिट, हर्मिट ने कहा तुम्हें दिखाई नहीं देता। If you had not pitied my weakness yesterday, अब ये आपका कंडीशनल नंबर थर्ड है। जब पास्ट में कोई चीज होती है और उसके लिए हम प्रेजेंट में बात करते हैं, यार अगर मैंने दसवीं कक्षा में मेहनत की होती तो मैं पास हो गया होता। कंडीशनल थर्ड है कि if I had worked in class tenth I would have passed. वही कह रहा है if you had not pitied my weakness, अगर तुम मेरे कमजोरी पे तरस न खाते, दया न दिखाते, यस्टरडे कल, and had not dug these beds for me, और इन क्यारियों को मेरे लिए ना खोदते, you would have gone away, तो तुम चले गए होते। Then that man would have attacked you, तब अगर तुम चले गए होते तो वो जो आदमी था वो तुम्हें अटैक किया होता। वुड हैव का मतलब एक ऐसा किया होता। You attacked you and you would have wished, और तुम फिर ये विश करते, you, you had stayed with me, कि काश तुम मेरे साथ ठहरे होते। अगर वो तुम्हें मार देता, अटैक करता, तुम कहता अरे यार काश मैं थोड़ा वहीं ठहर जाता तो ये मुझे अटैक ना करता। So the most important time was, तो सबसे जो महत्वपूर्ण समय था, when you were digging the beds, कि जब तुम वो क्यारियाँ खोद रहे थे, वही सबसे महत्वपूर्ण सवाल था। पहला जवाब मिल गया। And I was the most important man, excuse me, I was the most important man, और सबसे इंपॉर्टेंट आदमी मैं था तुम्हारे लिए। And to do me and to do me good was your most important business. And to do me good, और मेरे लिए अच्छा करना was your most important business. तीनों सवाल मिल गए कि सबसे अच्छा समय वही था जब तुम क्यारियां बना रहे थे, सबसे बेहतरीन व्यक्ति वो मैं था, और सबसे अच्छा जो तुम्हारा अफेयर था, काम था, वो मेरे लिए कुछ अच्छा करना था। आफ्टरवर्ड्स, इसके बाद, when the man ran to us, और जब वो आदमी हमारी तरफ भागा, the most important time was, वह तो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम वो था when you were caring for him, कि जब तुम उसकी देखभाल कर रहे थे तो वो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम था। Because if you had not dressed his wounds, conditional third, कि अगर तुमने उसके जख्म को, उसके घाव को ड्रेस नहीं किया होता, उसको सही नहीं किया होता, उसकी ड्रेसिंग ना की होती, ही वुड हैव डाइड, वो मर गया होता, without having made peace with you, बिना तुम्हारे साथ शांति बनाए हुए, शांति स्थापित किए वो मर गया होता। So he was the most important man, तो सबसे इंपॉर्टेंट आदमी था। And what you did for him, और जो तुमने किया, was your most important business, वो तुम्हारा सबसे इंपॉर्टेंट बिजनेस था। या व्हाट यू डिड, ये व्हाट क्या है आपका, ये कंजंक्शन का काम कर रहा है और ये पूरा एक नाउन क्लॉज बना रहा है। रिमेंबर देन, इसलिए याद रखो, there is only one time that is important, सिर्फ एक ही समय है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, and that time is now, और वो समय है अभी। ये जो समय है अभी, जो प्रेजेंट है, वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। It is the most important time, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टाइम है, because it is the only time we have any power to act. यही वो सबसे बेहतरीन समय है जब हमारे पास we have any power to act, कोई भी हमारे पास पावर है काम करने का, यही वो समय है जो प्रेजेंट टाइम है। The most necessary person is the person you are, जो सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन है वो पर्सन तुम खुद हो, with at a particular moment, इस वक्त, इस मोमेंट पे जो तुम हो, तुम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन हो। For no one knows what will happen in the future, क्योंकि फॉर का मतलब क्योंकि भी होता है, याद रखिएगा, क्योंकि नो वन नोज, क्योंकि कोई नहीं जानता है, व्हाट विल हैपन, क्या होगा, इन द फ्यूचर, भविष्य में क्या होगा, and whether we will meet anyone else, और हम किसी से मिलेंगे या नहीं। वेदर का मतलब है कि क्या हम किसी से मिलेंगे, कोई नहीं जानता है। The most important business is to do that person good, सबसे इंपॉर्टेंट काम है करना किसी इंसान के लिए अच्छा करना, because we were sent into this world for that purpose alone, हमें इस संसार में भेजा गया, we were sent, past indefinite का पैसिव है, हमें इनटू दिस वर्ल्ड, इस संसार में भेजा गया, फॉर दैट पर्पस, उस काम के लिए, अलोन, अकेले उसी काम के लिए भेजा गया है कि किसी का अच्छा करो। ठीक है जी, तो आई थिंक ये खत्म हो गया। हाँ जी, खत्म हो गया। तो दोस्तों आपका सेवेंथ क्लास का भी मैंने शुरू करा दिया और ये अब चैप्टर खत्म हो गया, काफी बड़ा रहा। तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.